आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है। पिछले वीडियो में हमने कल्पित माध्य विधि द्वारा वर्गीकृत आंकड़ों का माध्य ज्ञात करना सीखा था। आज इस वीडियो में हम वर्गीकृत आंकड़ों का माध्य पग विचलन विधि mean of grouped data by step deviation method द्वारा ज्ञात करना सीखेंगे। निम्नलिखित बारंबारता बंटन सारणी किसी थोक विक्रेता द्वारा बेचे गए खिलौनों के रुपए तथा उनकी संख्याओं को दर्शाती हैं। तो क्या आप इन आंकड़ों की सहायता से बता सकते हैं कि खिलौनों का माध्य मूल्य कितना होगा? चलिए देखते हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि वर्गीकृत आंकड़ों से माध्य प्राप्त करने के लिए हमने पिछली वीडियो में कल्पित माध्य विधि यानी अज्यूम्ड मीन मेथड को समझा था, जहाँ हम xi के बीच से एक कल्पित माध्य a का चयन करते हैं और प्रत्येक xi और a के बीच के अंतर को di से दर्शाते हैं। इसी आधार पर हम इस प्रश्न को भी हल कर सकते हैं और उसके बाद fi di की गुणा करते हैं, परंतु यहाँ हम देख सकते हैं कि di की गणनाएँ काफी बड़ी हैं, जिससे त्रुटि होने की संभावना रहती है। इसलिए त्रुटियों से बचने के लिए यहाँ हम एक अन्य विधि का अध्ययन करेंगे। आइए इसे समझने का प्रयास करते हैं। ध्यान से सारणी को देखें तो हम कह सकते हैं कि स्तंभ चार के सभी मान 50 के गुणज यानी मल्टीपल हैं। यदि स्तंभ चार के सभी मानों को 50 से भाग दे दें तो हमें fi से गुणा करने के लिए छोटी संख्या मिल जाती है, जहाँ 50 प्रत्येक वर्ग अंतराल की वर्ग माप यानी क्लास साइज है, जिसे हम स्मॉल h से दर्शाते हैं। मान लेते हैं कि ui बराबर xi घटा a बटा h हैं, जहाँ a कल्पित माध्य और h वर्ग माप हैं, जिससे सभी ui परिकलित यानी कैलकुलेट करते हैं और सारणी का निर्माण करते हैं। चूँकि हमें माध्य ज्ञात करना होता है, तो क्या आप बता सकते हैं कि इसके आगे हमें क्या करना होगा? शाबाश। अब हम प्रत्येक ui की गुणा fi से करते हैं।
और उनके गुणनफलों का योग प्राप्त करते हैं और संगत बारंबारताओं fi के योगफल का भाग देते हैं। परंतु आपको याद होगा कि हमने di ज्ञात करने के लिए हमने प्रत्येक xi में से a को घटाया और h का भाग दिया था। इसलिए माध्य ज्ञात करने के लिए समीकरण एक में u, i का मान रख निम्न सूत्र प्राप्त किया जाता है। उपर्युक्त सूत्र में कल्पित मान a वर्ग माप h summation fi ui और समेशन fi का मान रख हल करने पर x बार बराबर दो सौ छियासठ दशमलव पच्चीस प्राप्त होता है। अतः हम कह सकते हैं कि खिलौनों के मूल्य का माध्य दो सौ छियासठ रुपए पच्चीस पैसे होंगे। माध्य ज्ञात करने की इस विधि को पग विचलन विधि यानी कि स्टेप डेविएशन मेथड कहते हैं। इस वीडियो में आज हमने वर्गीकृत आंकड़ों का माध्य पग विचलन विधि द्वारा ज्ञात करना सीखा। अगले वीडियो में हम इस पर आधारित दिलचस्प उदाहरण देखेंगे।